Hello everyone, welcome back to Magnet Brains, my name is CS Payal and this video में हम पढ़ने वाले हैं functions of lower level management See, मैंने आपको previous video में बताया था lower level management को operational level management भी बोला जाता है और supervisory level of management भी बोला जाता है तो अगर मालनी जे कभी question आता है कि supervisory level of management के functions बताये या वो क्या होता है, कि exactly क्या होता है, कौन आता है उसमें तो उस time पे confused नहीं होना, तीनों नाम सेम ही है functions के बारे में बात करें तो ये बोलते हैं Representing the problems or grievances of workers ये बोलते हैं कि जो लोग आपके organization में काम करते हैं सबसे basic level पे, जो हाथ से और machine चलाने वाला काम करते हैं जो workers होते हैं, इनके भी कुछ problems होते हैं और अगर workers के issue को timely ना deal किया जाए तो बहुत बड़ी problem में convert हो सकते हैं Reason being आप मुझे बताइए, अगर चार workers को कोई problem जा रहे थी किसी ने नहीं सुना, तो उन्होंने trade union बना के सब workers को मना कर दिया काम करने के लिए कौन influence होगा, पूरी organization influence होगी हर किसी को दिक्कत जाएगी, काम रुख जाएगा, production रुख जाएगी, sale रुख जाएगी तो ऐसे सिनारियो में workers को अच्छे से manage करना उनके जितने भी complaints हैं, वो entertain करना उनको क्या problem जा रही है, क्या चीज की requirement है ये सारे चीजे ensure करना हमारा काम होता है lower level management का तो ये लोग basically क्या करते हैं, ये लोग workers के साथ touch में रहते हैं उनकी day to day activities देखते हैं, उनको किस किस चीज में दिक्कत जा रही है वो सब note करते हैं और वो उपर level वाले लोगों तक पहुंचाने का काम करते हैं फिर ये बोलते हैं, maintaining good working conditions and developing healthy relationship between the superior and subordinate the supervisory managers provide good working conditions and create supportive work environment which improve relation between supervisor and subordinates ये बोलते हैं कहीं न कहीं ये भी एक link का काम करते हैं बिल्कुल नीचे level वे लोगों के बीच में और उनके supervisors के बीच में और दोनों को कैसे अच्छे से रखना है conflict बिना arise करवाए हुए, disputes बिना arise कराए हुए तो ये सब ensure करना भी कहीं न कहीं lower level management का ही काम होता है then they say looking for the safety of workers अब देखिए, कोई worker machine पे काम कर रहा है जाता है, नुकसान किसका होगा, organization का होगा compensation किसको bear करना पड़ेगा, organization को bear करना पड़ेगा और बदनामी भी किसकी होगी, organization की ही होगी बदनामी में इसने बोल रही हूँ कि कि अगर कोई अपने workers का ध्यान नहीं रख पाता है तो काफी negative image जाती है पूरी society में, पूरे market में उस particular organization की कि ये तो अपने workers का ही ध्यान नहीं रख पाए ये production क्या अच्छा करेंगे तो ऐसे scenario में उनकी safety का ध्यान रखना properly जितने भी वो आते हैं, gears वगेरा आते हैं machine में काम करने से पहले उन सब को arrange करना, उन सब को लगवाना, workers वोने पैने हुए हैं, helmet वगेरा, gloves वगेरा ये ensure करना किसका काम होता है हमारे lower level management का ही काम होता है then they say, they try to maintain precise standard of quality अब देखिए, workers हाथ से काम करें, फ़र से एक company थी जो shirts बनाते थी अब workers हाथ से shirt बना रहे हैं, दो-तिन pieces ऐसे मिले जिसमें shirt का बाजू सही नहीं बना वा था एक बाजू बड़ा था, एक छोटा था ऐसे सिनारियो में अगर ऐसी कोई भी दिक्कत जाएगी तो उसका क्या फर्क पड़ेगा उसका फर्क पड़ेगा कि organization की बनामी होगी तो ये ensure करते हैं, lower level management ये ensure करती है कि workers जितने भी हमारे products बना रहे हैं, उनकी quality अच्छी हो quantity तो जादा से जादा होगी होगी, मतलब ये motivate इतना कर देंगे workers को लेकिन उन चीजों की quality भी उतनी अच्छी हो workers efficiently perform करें, अपना maximum जितना दे सकते हैं उतना देने की कोशिश करें कम inputs में जादा output derive करें, ये सारा ensure करना भी कहीं न कहीं हमारे lower level management का ही काम होता है तो ये ensure करती है कि workers efficiently perform करें minimizing the wastage of materials and maintaining safety standards ये बोलते हैं भईया, जो materials आते हैं, चाहें मंगवाए कहीं से भी हों, कहीं पे भी किसी की भी order करने पे आये हों लेकिन उसका use कौन करेगा, workers करेंगे और अगर workers ने उस तरहीके से उनका इस्तेमाल नहीं किया जिस तरहीके से top level वाले या middle level वालों ने expect किया था then in that scenario हो सकता है, बीच में material खतम हो जाए आपको दुबारा से order करना पड़े तो ऐसे में तो दिक्कत हो जाएगी क्योंकि आपके बने होता है कुछ budget हर चीज से related तो ये बोलता है कि ये भी ensure करता है कि आपके जितने भी raw materials हैं, जितने भी resources हैं उनका optimal utilization हो, उनका wastage ना हो तो ये चीज़े ensure करना कहीं न कहीं हमारे lower level management का काम होती है फिर ये बोलता है interact with the actual workforce and pass on instruction of middle level management अगैन ये भी bridge का काम करते हैं किन-किन के बीच में workers on middle level management के बीच में middle level management क्या बात बोलती है वो जाके intimate करना in a proper way कि इसको workers को ये काम होता है हमारे lower level management का then they say the quality and quantity of output depends upon hard work, discipline and loyalty of workers and workers are controlled and managed by supervisory level managers हो सबता है manager हमारे workers हो, वो dishonest nature क्यों दिखाते अलग काम हो, करते अलग काम हो दिखाएं जादा करें कम यह हो सकता है कि वो raw materials उठा उठा के चोरी करने ले जाएं ऐसा practical बहुत बार देखा गया है मतलब अगर first say मैं बोलती हूं कि कोई अपने घर में contractor hire करता है कि भी आप पुरा घर के furniture और सब कुछ interior देखना है तो बहुत सारे मैंने workers ऐसे देखें जो क्या करते हैं लकड़ी उठा के ले जाते हैं माइका उठा के ले जाते हैं कुछ भी use मतलब कोई भी ऐसे चीज जो यहाँ पर आपको लग रही है एक्सेस में है कोई note नहीं कर रहा उठा के ले जाओ तो ऐसे workers organization में भी कर सकते हैं माल लो बहुत सारे raw materials आये हैं भर-भर के raw materials आये हैं अब ऐसे में छोटे-छोटे parts की तो कोई वो निगरानी नहीं करेगा माल लिजए cotton वाली कोई ऐसे industry थी जो softwares में काम करते थी cotton बहुत सारी आती है वहाँ पर आपने क्या कि आएस्ता आएस्ता दो जेबे भर के रोज cotton घर पे लाना शुरू कर दिया ऐसे सिनारियो में थोड़ा-थोड़ा cotton गायब होगा तो पता भी नी चलेगा organization में लेकिन नुक्सान भी बिलकुल हो रहा है क्योंकि जितना हमने resources सोच था काम आ जाएंगे जिससे पूर्ती हो जाएगे वो हो नहीं रहे अब resources कम पढ़ रहे हैं raw materials कम पढ़ रहे हैं दुबारा मंगवाने पढ़ रहे हैं वो बोलते हैं बूद बूद से सागर बनता है तो एक-एक जेब भी अगर तुम रोज भर के आओ cotton की तो काफी सारी cotton waste हो जाएगी ऐसे सिनारियो में नजर रखना उन पे अच्छे से कि कोई भी worker dishonest means से कुछ भी ऐसा नुक्सान ना करे या फिर अपने company की कोई भी information बाहर बाटके ना आए ये सारी चीजें कहीं न कहीं देखना lower level management का काम होती है तो lower level management क्या करता है बहुत सारे काम करता है क्योंकि exactly यही क्या करेगा पूरे company की exact production पे अपनी नजर रखता है ये होते हैं functions lower level management के I hope आपको ये सारे functions समझ में आए होंगे और अगर आपको कोई भी doubt है किसी भी तरह का तो आप comment section में पूछ सकते हो और अगर आपको notes चाहिए तो आप magnetbrains.com पे जाके notes भी ले सकते हो that's our official website जिसका link is description box में लिखा हुआ है thank you so much for watching this video